चलचित्र एक ऐसा माध्यम है जिससे समाज की अच्छाई बुराई को लोगों के बीच लाया जाता है। कभी चलचित्रों के कारण हमें अपने सच्चे इतिहास का ज्ञान होता है, तो ज्यादातर चलचित्र द्वारा हमारे धर्म, संस्कृति एवं देश को भी अपमानित करने का काम किया जाता रहा है। यदि किसी चलचित्र का निर्माण सच्ची घटना पर आधारित हो तो उसमें अभिनय करने वाले कलाकारों के असल जीवन की सोच को अनदेखा नहीं कर सकते। आज इंटरनेट का समय है, आज हर नागरिक या यूं कहे हर दर्शक अपने प्रिय अभिनेता या अभिनेत्री के निजी जीवन से भी उनके किरदारों को मिलाकर देखता है। आज कई ऐसे कलाकार हैं जो पर्दे पर कुछ और दिखते हैं और निजी जीवन में उससे एकदम भिन्न होते हैं। हिंदी सिनेमा में अक्सर खलनायकों के लिए कहा जाता रहा है कि जितने भी बड़े खलनायक रहे हैं वो सब अपने निजी जीवन में बहुत सभ्य रहे हैं। वहीं कई बार हमें ऐसा भी सुनने को मिला है कि फलाना कलाकार पर्दे पर तो नायक जैसा किरदार निभाता था, लेकिन निजी जीवन में वो खलनायक निकला, जैसे कि शाइनी आहूजा की बात कर सकते हैं। आज की वीडियो को बनाने का हमारा अभिप्राय है महिला कलाकार kareena kapoor को रामायण चलचित्र में सीता के किरदार के लिए चयन क्यों? कुछ लोग निश्चित तौर पर यह कह सकते हैं कि कलाकार तो कलाकार होता है, कौन पर्दे पर कितना अच्छा अभिनय करेगा उसकी विख्याति उसी से देखी जाएगी। लेकिन क्या आज ऐसा है? शायद नहीं। आज हिंदी सिनेमा भी दो वर्गों में बंट चुका है। दो विचारधाराओं वाले लोग हिंदी सिनेमा में अपनी-अपनी सोच के साथ फिल्मों का निर्माण कर रहे हैं। ऐसे में अब हिंदी सिनेमा में भी ये आवश्यक हो गया है कि ये पहले से सुनिश्चित कर लिया जाए कि किस विचारधारा के व्यक्ति को किस तरह का किरदार दिया जाना चाहिए। kareena kapoor अनेकों बार हिंदुत्व को लेकर अपनी मलिनता से भरे राग अलाप चुकी है। अनेकों बार उन्होंने हिंदू आस्था को चोट पहुंचाने का कार्य किया है और सबसे बड़ी बात कि उन्होंने अपने पुत्र का नाम भी taimur रखा। taimur वो शासक था जिसने हिंदुओं को गाजर मूली की तरह काट डाला था। ऐसे शासक के नाम पर बेटे का नाम रखना उनकी नीच सोच को दर्शाता है। अब आप अनुभव करके देखिए, ऐसी नीच सोच वाली महिला कलाकार जब सीता माता का किरदार निभाएंगी तो क्या लाखों करोड़ों दर्शक जो सीता माता की महिमा को जानते हैं और साथ ही साथ जो kareena kapoor की निर्लज्जता से भी अवगत है, क्या उन्हें kareena kapoor के रूप में सीता माता अच्छी लगेंगी? नहीं लगेंगी। वो उस चलचित्र का पूर्णतः आनंद ले पाएंगे? नहीं ले पाएंगे। चलचित्र में जब जब kareena kapoor संस्कृति की बात करेंगी, महिला सम्मान की बात करेंगी, तब तब उनकी असली सोच भी दर्शकों की आंखों के सामने आएगी कि देखो चलचित्र में ये किस प्रकार की बात कर रही है और निजी जिंदगी में ये इसके एकदम विपरीत है। kareena kapoor ने इस चलचित्र में सीता माता का अभिनय करने के बदले 12 करोड़ रुपए की मांग की है। हमें तो इस बात को समझने में परेशानी हो रही है कि kareena kapoor इतनी बड़ी मांग कर कैसे सकती है। आखिर ये पैसा
तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ?
हमने हिंदी सिनेमा में कई बार देखा कि कलाकार अपने मित्रों के चलचित्रों में बिना पैसे लिए भी मित्रता निभाने के लिए निःशुल्क काम कर लेते हैं, लेकिन सीता माता जैसे पात्र को करने के लिए kareena kapoor को 12 करोड़ चाहिए। हमारा ये अभिप्राय कतई नहीं है कि आप अपना मेहनताना ना लो, बिल्कुल लें, लेकिन व्यक्ति को गलतफहमी का शिकार होने से बचना चाहिए। जब दूरदर्शन पर रामायण सीरियल आया करता था तब के एक अंश को साझा करते हुए राम का पात्र निभाने वाले कलाकार अरुण गोविल ने कहा था कि एक बार उन्हें एक पत्रिका वालों ने मदिरा हाथ में लेकर चित्र खिंचवाने की बात कही थी, जिसके लिए उन्हें बहुत सारा धन देने की बात भी कही गई थी। अब आप समझ सकते हैं कि उस वक्त रामायण के पात्रों को घरों में पूजा जाता था, भगवान के साथ उनके चित्रों को लगाया जाता था, बल्कि आज भी दूर क्षेत्र के गांव में इन्हीं कलाकारों की पूजा होती है। अरुण गोविल इस बात को समझते थे कि देशवासियों के बीच उनकी कैसी छवि है, इसलिए उन्होंने साफ तौर से ऐसा करने से मना कर दिया, क्योंकि वो ऐसा करके अपने देश के लोगों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते थे। तो ये थे रामायण के कलाकार जिनकी इसी सोच के कारण उन्हें आज भी दर्शकों का भरपूर प्यार मिलता है। अब अगर उसी रामायण में kareena kapoor जैसी नास्तिक हिंदू विरोधी महिला को देखना पड़ जाए तो शायद ये किसी को भी अच्छा नहीं लगेगा और 12 करोड़ धन की तो बात भूल ही जाए। हम ये मांग करते हैं कि kareena kapoor को माता सीता के किरदार में ना लिया जाए, ना तो वो 12 करोड़ की कलाकार है और ना ही इस पात्र को करके वो हृदय से लोगों को पसंद आएंगी। ये रामायण का एक अहम किरदार है जिसके लिए उस कलाकार को लेना चाहिए जिसकी सचमुच माता सीता में सच्ची श्रद्धा हो, तभी वो इस पात्र को सही तरीके से और दिल से निभा पाएंगी। आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।